Hi everyone, मैं Bhuwi, मेरी knit and much more family और मेरे सारे व्यूअर्स का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, हमने लास्ट वीडियो में दो से तीन साल तक के बच्चों के लिए स्वेटर कम टॉप बुनना सीखा था। आज हम इसी नाप की ये स्कर्ट बुनना सीखेंगे। इस स्कर्ट को बुनना बहुत ही आसान है और मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से इसको बुनना सिखाऊंगी। मैंने इसको डबल बॉर्डर वाली बनाई है ताकि आप इसमें अंदर से इलास्टिक या डोरी इंसर्ट कर सकें। फिर मैंने इसको आगे फंदे बढ़ाकर इसमें फोल्ड वाली इसको बनाई है। इसकी चौड़ाई भी बहुत ज़्यादा है क्योंकि मैंने इसको फोल्ड वाली बनाई है तो ये काफ़ी पहनने में कंफर्टेबल है। मैंने स्कर्ट के फ्रंट साइड की बुनाई की तरह ही बैक साइड की भी सेम बुनाई की है और जैसे मैंने टॉप में पॉपकॉर्न बुनाई की है वैसे ही मैं स्कर्ट में भी पॉपकॉर्न वाली बुनाई की है। यदि स्कर्ट के साथ आप टॉप को फ्रंट ओपन बनाना चाहती हैं तो वैसे भी आप बुन सकती हैं। मैं आगे की वीडियोज़ में आपको फ्रंट ओपन वाली टॉप भी बुनना ज़रूर सिखाऊंगी। चलिए आज ये स्कर्ट बुनना हम सीखते हैं। इस स्कर्ट को बुनने के लिए मैं वर्धमान की टू प्लाई वूल यूज़ कर रही हूँ और टेन नंबर की सर्कुलर निडल, और इसके साथ हमें कैंची और सिलने के लिए सुई की ज़रूरत पड़ेगी। फ्रेंड्स, इस स्कर्ट को बुनने में 120 ग्राम के लगभग वूल यूज़ हुआ है। चलिए अब स्कर्ट के लिए हम फंदे डालते हैं। फ्रेंड्स, हम ये स्कर्ट दो से तीन साल तक के बच्चों की नाप की बना रहे हैं तो 76 फंदे हम कास्ट ऑन करेंगे। मैं टू प्लाई वूल यूज़ कर रही हूँ। यदि आप इससे मोटी वूल यूज़ कर रहे हैं तो चार से छः फंदे कम कास्ट ऑन करेगा और इससे पतली वूल है तो आप चार से छः फंदे ज़्यादा कास्ट ऑन करेगा। इसमें मैं फंदे डिफरेंट तरीके से कास्ट ऑन कर रही हूँ तो आप ध्यान से देखकर ऐसे ही कास्ट ऑन करेगा। बहुत सारे मेरे व्यूवर्स पूछते हैं कि वो क्या स्ट्रेट नीडल यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल, आप स्ट्रेट नीडल भी यूज़ कर सकते हैं। आपको जिस नीडल से बुनने में कंफर्टेबल हो आप वो नीडल यूज़ कर सकते हैं। मुझे सर्कुलर नीडल से बुनने में कंफर्टेबल लगता है तो मैं यही यूज़ करती हूँ। फंदे कास्ट ऑन करने के बाद अब इस रो की बुनाई हम पूरी उल्टी करेंगे।
फ्रेंड्स, हमने रॉन्ग साइड की बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब ये राइट साइड है। आप राइट साइड में देख सकते हैं ऐसे फंदे कास्ट ऑन करने से कितना अच्छा डिज़ाइन लग रहा है ना। हमने रॉन्ग साइड की बुनाई कर ली थी, ये राइट साइड है। अब राइट साइड से हम आगे डबल बॉर्डर बुनना सीखेंगे। अब इस रो को हम रो वन काउंट करेंगे। तो पहला फंदा इसमें हम स्लिप करेंगे, फिर यार्न को हम पीछे लेंगे, फिर उसके आगे वाला फंदा भी हमें स्लिप करना है, फिर हमें यार्न आगे लाकर उसके आगे वाले फंदे को हमें उल्टा बुनना है, फिर हमें यार्न पीछे लेना है, फिर आगे के फंदे को हमें स्लिप करके यार्न आगे लाकर उसके आगे का फंदा हमें उल्टा बुनना है। ऐसे ही करके हमें ये रो कंप्लीट करनी है और जो लास्ट का फंदा है उसे हमें उल्टा ही बुनना है। फर्स्ट रो की हमने बुनाई कर ली है। अब ये सेकंड रो है, तो सेकंड रो को भी हमें फर्स्ट रो की तरह ही बुनना है। पहला फंदा हम स्लिप करेंगे, यार्न पीछे लेकर उसके आगे का फंदा हमें स्लिप करना है, फिर यार्न आगे लाकर आगे के फंदे को उल्टा बुनना है, फिर यार्न पीछे लेना है, फिर एक फंदा स्लिप करके यार्न आगे लाकर आगे के फंदे को उल्टा बुनना है। ऐसे करके हमें रो कंप्लीट करनी है। और याद रखिएगा, हमें हर बार जो लास्ट का फंदा है उसे उल्टा ही बुनना है। फ्रेंड्स, हमने टू रोज़ की बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब आगे हमें लास्ट रो को ही रिपीट करके बुनते जाना है जब तक कि बॉर्डर की लेंथ कंप्लीट नहीं हो जाती। बॉर्डर की लेंथ भी कंप्लीट हो गई है। अब आपको इसका मैं मेजरमेंट बताती हूँ, मैंने इसको लंबाई में कितना बुना है। आप अपने अकॉर्डिंग इसकी लंबाई को कम या ज़्यादा रख सकती हैं। मैंने इसको लगभग डेढ़ इंच लंबा बुना है। आप देख सकते हैं ये डेढ़ इंच लगभग है। आप इसकी लंबाई को जितना रखना चाहते हैं अपने हिसाब से उतना बुन सकती हैं। हमने स्कर्ट के बेल्ट की बुनाई तो कंप्लीट कर ली है। अब आगे इसको फोल्ड वाली बनानी है तो फंदे भी हमें बढ़ाने होंगे। तो आगे की बुनाई हम कैसे करेंगे, यहाँ से हम आगे बुनना सीखते हैं। अब बेल्ट की बुनाई तो हमने कर ली है। अब यहाँ से हम रो वन काउंट करेंगे। तो इस रो में हमें क्या करना है, पहला फंदा स्लिप करेंगे, फिर आगे हमें पूरी सुलटी ही बुनाई करनी है, लेकिन जो लास्ट का फंदा है उसे हमें उल्टा ही बुनना है।
हमने रो वन की बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब ये रो सेकंड है, इसमें पहला फंदा स्लिप करके हमें सारे फंदों को उल्टा ही बुनना है। फर्स्ट और सेकंड रो की बुनाई कंप्लीट हो गई है। अब हम थर्ड रो की बुनाई करेंगे। तो इसमें हम पहला फंदा स्लिप करेंगे, फिर हम यार्न पीछे लेके चार फंदों को सुलटा बुनेंगे। चार फंदे हमें यहाँ पे सुलटे बुनने हैं। फिर यार्न आगे लाकर हमें आगे के छह फंदों को उल्टा बुनना है। अब छह फंदे उल्टा बुनने के बाद यार्न पीछे लेकर छह फंदे हमें सुलटे बुनने हैं। फिर यार्न आगे लाकर छह फंदों को उल्टा बुनना है और ये छः। फिर यार्न पीछे लेकर छह फंदे हम सुलटे बुनेंगे। छह फंदे हमने सुलटे बुन लिए। अब यार्न आगे लाकर आगे के छह फंदों को हमें उल्टा बुनना है। अब ऐसे ही करके आगे भी हमें छह फंदे उल्टे और छह फंदे सुलटे बुनने हैं। और यहाँ जैसे हमने स्टार्टिंग में बुना था वैसे ही लास्ट में हमें चार फंदे सुलटे और एक फंदा उल्टा बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है। थर्ड रो की हमने बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब ये रो फोर्थ है, तो इसमें हमें पहला फंदा स्लिप करके आगे के चार फंदे हमें उल्टे बुनने हैं। हमें सिर्फ चार फंदे उल्टे बुनने हैं इसमें, तो टोटल पाँच हो जाएंगे। ये फंदा उधर साइड का है।
अब ये पाँच हो गए। अब यहाँ देख सकते हैं इसके आगे हमने पहले उल्टी बुनाई की, तो अब रॉन्ग साइड में हमें इनकी सुल्टी बुनाई करनी है, क्योंकि ये रॉन्ग साइड से सुल्टी दिखाई दे रही है तो हमें सुल्टा ही बुनना है। इट मीन जो फंदा हमें जैसा दिख रहा है हमें उसे वैसा ही बुनना है। हमें रॉन्ग साइड में राइट साइड के जस्ट ऑपोजिट बुनना है। जो फंदे हमने वहाँ पे सुलटे बुने थे उन्हें उल्टा बुनना है और जो उल्टे बुने थे उन्हें सुल्टा बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है। फोर्थ रो की हमने बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब आगे हमें फंदे बढ़ाने हैं ताकि ये स्कर्ट फोल्ड वाली बने। तो इसमें हमें क्या करना है, जो फंदे हमने सुलटे सुलटे बुने हैं उन्हीं में हमें फंदे बढ़ाने हैं और जिनकी उल्टी बुनाई हुई है उसे हमने वैसे ही बुनते जाना है। जहाँ जहाँ हमने सुलटी बुनाई की है वहीं पे हमें बीच में दो फंदों में फंदे बढ़ाने हैं। तो इसमें क्या करेंगे, पहला फंदा हम स्लिप करेंगे, फिर आगे के चार फंदों को हमें सुलटा बुनना है। इस साइड हमने कोई फंदे नहीं बढ़ाने। फिर यार्न आगे लाकर हमें छह फंदों को उल्टा ही बुनना है। अब छह फंदे हमने उल्टे बुन लिए हैं, तो यहाँ पे जो छह फंदे हैं उनमें जो बीच में बीच के जो दो फंदे हैं उन्हीं के आसपास हमें फंदे बढ़ाने हैं। तो यार्न पीछे लेके हमें दो फंदों को सुलटा बुनना है। फिर दो फंदों के बाद यहाँ पे एक फंदा बढ़ाएंगे, ऐसे करके बढ़ाएंगे। फिर दो फंदे हम सुलटे बुनेंगे, फिर उसके आगे भी हमें एक फंदा बढ़ाना है, फिर आगे के दो फंदों को हमें सुलटा बुनना है। तो यहाँ पे दो फंदे बढ़ गए। फिर हमें यार्न आगे लाकर छह फंदों को आगे के उल्टे बुनने हैं। छह फंदे उल्टे बुनने के बाद फिर हमें आगे के दो फंदों को सुलटा बुनना है, फिर एक फंदा बढ़ाकर आगे दो फंदों को फिर से सुलटा बुनना है, फिर उसके आगे हमें एक फंदा फिर से बढ़ाना है, फिर दो फंदों को हमें सुलटा बुनना है। अब इसी तरह से आगे हमें बुनते जाना है। जो फंदे उल्टे हैं उन्हें उल्टा ही बुनना है और जहाँ जहाँ सुलटे हमने बुने हैं उन्हीं में हमें बीच के दो फंदों के आसपास फंदे बढ़ाने हैं। तो टोटल हमें दस फंदे बढ़ाने हैं और लास्ट के जो पांच फंदे हैं उनमें चार फंदों को हमें सुलटा बुनना है और लास्ट का एक फंदा हमें उल्टा बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है। हमने राइट साइड की बुनाई कंप्लीट कर ली है और टोटल दस फंदे इस रो में बढ़ गए हैं। अब आगे हमें रॉन्ग साइड की बुनाई करनी है। तो रॉन्ग साइड में जो फंदे जैसे दिखाई दे रहे हैं हमें वैसे ही बुनना है। एक फंदा स्लिप करके चार फंदे हमें उल्टे बुनने हैं।
फिर हमें यार्न पीछे लेना है, फिर छः फंदों को हमें उल्टा बुनना है जो हमने पहले उल्टे बुने थे। हमें रॉन्ग साइड में राइट साइड के जस्ट ऑपोजिट बुनना है। छः फंदों को सुल्टा बुनने के बाद यार्न आगे लाकर हमें आगे आठ फंदों को उल्टा ही बुनना है। जो पहले यहाँ पे छः थे और राइट साइड में दो फंदे हमने बढ़ाए और बढ़कर आठ हो गए हैं। तो आठ फंदे उल्टे बुनने के बाद फिर से हम यार्न पीछे लेके छः फंदों को सुल्टा बुनेंगे। फिर इसी तरह से हम ये रो कंप्लीट करेंगे। जो फंदे जैसे हमें उल्टी साइड वैसा ही बुनना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी एक जाली बन गई है। हर बार हमें राइट साइड में इन्हीं दो फंदों के आसपास फंदे बढ़ाने हैं। अब आगे हम इस रो की बुनाई कंप्लीट करेंगे, फिर राइट साइड हमें फिर से फंदे बढ़ाने। छः रोज हमने बुनकर कंप्लीट कर लिए हैं। अब ये सेवेंथ रो है, तो सेवेंथ रो में हम पहला फंदा स्लिप करेंगे, फिर आगे के चार फंदे हमें सुलटे बुनने। जैसे हमने रो फिफ्थ की बुनाई की थी हमें वैसे ही करना है और फंदे बढ़ाने। अब आगे के हमें छः फंदों को उल्टा बुनना है। फिर यहाँ पे छः फंदे हमने उल्टे बुनने के बाद आगे तीन फंदों को हमें उल्टा बुनना है। अब यहाँ पहले हमने फंदा बढ़ाया था, उसके आगे हमें यहाँ भी एक फंदा बढ़ाना है। फिर बीच के जो दो फंदे हैं उन्हें हमें उल्टा बुनना है। फिर इसके आगे हमें एक फंदा यहाँ बढ़ाना है। फिर आगे के तीन फंदों को हमें उल्टा बुनना है। तो यहाँ पे दो फंदे बढ़ गए। फिर ऐसे ही करके आगे छः फंदों को हमें उल्टा बुनना है। फिर हमें यार्न पीछे लेके फिर से फंदे बढ़ाने हैं। तो तीन फंदे हमें सुलटे बुनने हैं, फिर एक फंदा यहाँ बढ़ाना है। फिर दो फंदे बीच के हमें सुलटे बुनने हैं, फिर फिर से यहाँ पे फंदा बढ़ाना है। फिर आगे के तीन फंदों को हमें सुलटा बुनना है। अब ऐसे ही हमें बुनाई कंटिन्यू करनी है। छः फंदे फिर से हम उल्टे बुनेंगे, फिर यार्न पीछे लेके हमें यहाँ फिर से फंदे बढ़ाने हैं। अब यहाँ पे बीच में हमें दो दो फंदे बढ़ाते जाने हैं। तो इस रो में भी हमें दस फंदे बढ़ाने हैं और लास्ट के चार फंदे हमें सुलटे और एक फंदा उल्टा बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है। सेवेंथ रो हमने राइट साइड की बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब ये रॉन्ग साइड है, तो इसमें हमने पहला फंदा स्लिप करना है, फिर चार फंदों को आगे उल्टा बुनना है, फिर आगे के हमें छह फंदों को उल्टा बुनना है। फिर यार्न आगे लाकर हमें आगे दस फंदों को उल्टा बुनना है। रॉन्ग साइड में हमने पहले जैसे बुनाई की थी हमें वैसे ही करना है। जो फंदा जैसा है उसे वैसे ही बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है।
हमने रो एट्थ की भी बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब ये फिर से राइट साइड है, यहाँ तक हमने दो जालियाँ बुन ली हैं। अब आगे हमें रो नाइन से रो ट्वेल्व तक बुनाई करनी है, फिर से दो जालियाँ और बनानी है और टोटल बीस फंदे हमें बढ़ाने हैं। दस दस फंदे हमें राइट साइड में बढ़ाने हैं। तो आगे हमें रो नाइन्थ में दस फंदे और रो इलेवेंथ में दस फंदे बढ़ाने हैं। टोटल बीस फंदे हमें बढ़ाने हैं। दो जालियों की बुनाई हमने कर ली थी और अब दो जालियां भी हमने बुन ली हैं, तो टोटल चार जालियां हो गई हैं। तो फंदे भी अब 116 फंदे हो गए, 116 फंदे हो गए हैं टोटल, क्योंकि 40 फंदे बढ़ गए हैं। हमने हर राइट साइड में 10-10 फंदे बढ़ाए थे, तो चार जालियां हमने बनाई तो 40 फंदे बढ़ गए हैं। अब इसके आगे हम पॉपकॉर्न की बुनाई करेंगे। तो यहाँ पे इस रो में पहला फंदा स्लिप करके चार फंदे हमें सुलटे बुनने हैं। अब चार फंदों को सुलटा बुनने के बाद हमें छह फंदे उल्टे बुनने हैं। फिर यार्न पीछे लेकर हमें आगे यहाँ पे बीच में पॉपकॉर्न बनाना है, तो दो फंदों का एक फंदा करना होगा। उससे पहले हमें छह फंदे सुलटे बुनने हैं। अब यहाँ पे छह फंदे हमने सुलटे बुन लिए हैं, तो बीच में ये जो दो फंदे हैं इन्हीं दो फंदों में हमें पॉपकॉर्न बनाना है। इन्हीं दो फंदों में हमें एक बार बुनना है, फिर यार्न आगे लगकर दूसरी बार बुनना है, फिर ऐसे ही एक बार और बुनाई करके हमें तीन बार बुनाई करनी है। तो यहाँ पे हमें दो फंदों में हमें बुनाई करनी है। फिर हमें बैक आकर इन पांच फंदों को उल्टी साइड उल्टा ही बुनना है। उल्टी साइड हमने बुनाई की। अब एक बार हमें और पांच फंदों को उल्टी साइड से उल्टा ही बुनना है। अब यहाँ पे हमें छोटा पॉपकॉर्न बनाना है, तो यहीं पर हम इसको रोक देंगे और पांच फंदों का हमें एक फंदा बनाना है क्रोशिया से। अब इन पांच फंदों को हमें एक साथ बुनाई करके यहाँ पे एक फंदा बनाना है। तो यहाँ पे एक पॉपकॉर्न भी बन गया और एक फंदा घट भी गया। तो अब आगे के हमें छह फंदों को सुलटा बुनना है। अब यहाँ पे हमने एक पॉपकॉर्न बना लिया है। अब आगे भी ऐसे ही हमें बीच में उल्टी बुनाई करने के बाद फिर जहाँ जहाँ जालियाँ हैं वहाँ वहाँ दो दो फंदों का एक फंदा करके हमें पॉपकॉर्न बुनते जाना है। एक पॉपकॉर्न हमने बना लिया था और आगे हमने चार पॉपकॉर्न की भी बुनाई कंप्लीट कर ली है। तो टोटल पाँच फंदे यहाँ पे घट गए हैं। तो यहाँ पे अब वन इलेवन फंदे बच गए हैं, एक सौ ग्यारह फंदे बच गए हैं। आगे अब हम छः फंदों को उल्टा बुनेंगे।
फिर आगे चार फंदों को सुलटा बुनकर लास्ट का एक फंदा जो बचा है उसे हम उल्टा बुनकर ये रो कंप्लीट करेंगे। पहले हमारे पास 116 फंदे थे, पाँच फंदे घट गए हैं, अब 111 फंदे बच गए हैं। अब रॉन्ग साइड की हम बुनाई करेंगे तो रो 14 में हम पहला फंदा स्लिप करके आगे जो फंदे जैसे हैं वैसे ही बुनाई करेंगे। अब यहाँ आगे ना फंदे घटाएंगे ना ही बढ़ाएंगे, सीधा ही हमें बुनते जाना है। जो फंदा जैसा है हमें वैसे ही बुनना है तब तक जब तक कि स्कर्ट की लेंथ कंप्लीट नहीं हो जाती। मैंने पॉपकॉर्न की बुनाई करके रॉन्ग साइड बुनने के बाद फिर मैंने सीधी सीधी बुनाई की है, आप देख सकते हैं इसमें जो फंदा जैसा है उसकी मैंने वैसे ही बुनाई करके इतनी लेंथ कंप्लीट कर ली है। अब यहाँ तक इसकी मेजरमेंट कितनी है वो आपको बताती हूँ। यहाँ से आगे थोड़ी बुनाई हमने और करनी है। अब यहाँ तक मैंने इसको लगभग आप देख सकते हैं साढ़े ग्यारह इंच लगभग मैंने इसकी बुनाई कर ली है। आप अपने हिसाब से अपने बेबी के हाइट के अकॉर्डिंग और कितनी लेंथ आप स्कर्ट की चाहते हैं उस हिसाब से इसकी लेंथ को घटा और बढ़ा भी सकती हैं। अब इसके आगे भी हमें बुनाई करनी है और इस रो में हम फिर से जालियाँ बनाएंगे और चौदह फंदे हम बढ़ाएंगे। तो यहाँ पे हम स्टार्टिंग से ही जालियाँ बनाएंगे। यहाँ पे जो चार फंदे हैं उनमें भी हम जालियाँ बनाएंगे। एक फंदा स्लिप करके एक फंदा बुना, फिर मैंने एक जाली बढ़ाई, फिर एक फंदा बुनने के बाद यहाँ पे एक फंदा और बढ़ाया और आगे के दो फंदों को मैंने सुलटा बुना है। फिर आगे हमें छह फंदों को उल्टा बुनना है। छह फंदों को उल्टा बुनने के बाद आगे के जो यहाँ पे तेरह फंदे हैं उसी के बीच वाले फंदे में हमें इधर उधर दो फंदे बढ़ाने हैं। तो छह फंदे हम सुलटे बुनेंगे, फिर इस साइड भी हमें छह फंदे रखने हैं और जो ये बीच का फंदा है उसी के आसपास हमें फंदे बढ़ाने हैं। तो एक फंदा इस साइड बढ़ाएंगे, फिर बीच का एक फंदा हमें सुलटा बुनकर एक यहाँ पे फंदा बढ़ाना है। फिर आगे के छह फंदों को हमें सुलटा ही बुनना है। छह फंदों को सुलटा बुनने के बाद आगे के छह फंदे हमें उल्टे बुनने हैं। अब इसी तरह से हमें आगे कंटिन्यू बुनते जाना है और दो दो फंदे बढ़ाते जाने हैं। और जैसे हमने स्टार्टिंग में भी यहाँ पे दो फंदे बढ़ाए थे वैसे ही हमें लास्ट में भी दो फंदे बढ़ाने हैं। अब यहाँ पे हम लास्ट में पहुँच गए हैं और यहाँ भी हमें दो फंदे बढ़ाने हैं। अब ये रॉन्ग साइड है, रॉन्ग साइड में जो फंदा जैसा है हमें वैसे ही बुनना है। अब यहाँ पे एक फंदा स्लिप करके आगे हमें छह फंदों को उल्टा बुनना है।
फिर आगे के छः फंदों को हमें सुलटा बुनना है। छः फंदे सुलटे बुनने के बाद आगे हमें फिफ्टीन फंदों को फिर उल्टा बुनना है। ऐसे ही करके हमें आगे ये रो कंप्लीट करनी है। जो फंदा जैसा है हमने वैसे ही बुनाई करनी है और जो लास्ट के सात फंदे हैं उनको हमें उल्टा बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है। रॉन्ग साइड की हमने बुनाई कर ली है, अब ये राइट साइड है। अब राइट साइड में हमें हर जाली के ऊपर एक पॉपकॉर्न बुनना है। तो हम जो फंदे जैसे हैं वैसे ही बुनाई करेंगे, लेकिन जो बीच का एक फंदा है जाली में उसके ऊपर हमें एक पॉपकॉर्न बुनना है। तो यहाँ पे पहला फंदा स्लिप करके हमें आगे दो फंदों को सुलटा बुनना है। फिर यहाँ पे हम एक पॉपकॉर्न बुनेंगे। अब यहाँ एक पॉपकॉर्न बुनने के बाद आगे की हमें तीन फंदों को सुलटा बुनना है। यहाँ पे एक पॉपकॉर्न हमने बना लिया, फिर यार्न आगे लाकर हमें छह फंदों को उल्टा बुनना है। अब आगे के हमें फिफ्टीन फंदों के बीच में एक पॉपकॉर्न बनाना है। तो सात फंदे हम सुलटे बुनेंगे, फिर आठवें फंदे पे हम पॉपकॉर्न बनाएंगे। यहाँ पे बीच में हम पॉपकॉर्न बनाएंगे। फिर ऐसे ही करके हमें आगे बुनते जाना है और हर जाली के ऊपर हमें एक एक पॉपकॉर्न बनाते जाना है। टोटल सात पॉपकॉर्न हमने बुनने। हमने सात पॉपकॉर्न बुनकर कंप्लीट कर लिए हैं। अब आगे हमें दो फंदों को सुलटा बुनना है और लास्ट का एक फंदा उल्टा बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है।
राइट साइड की बुनाई हमने कंप्लीट कर ली है। अब ये रॉन्ग साइड है। रॉन्ग साइड में हमने जो फंदा जैसा है वैसे ही बुनकर ये रो कंप्लीट करनी है। हम ये रॉन्ग साइड कंप्लीट करेंगे, फिर उसके बाद हमें फोर रोज़ की और बुनाई करनी है। उसमें हमें राइट साइड और रॉन्ग साइड जो फंदा जैसा है वैसे ही बुनाई करके फोर रोज़ हमें कंप्लीट करने हैं। मैंने फोर रोज़ कंप्लीट कर लिए हैं। अब आगे हमें फंदे बाइंड ऑफ करने हैं क्योंकि यहाँ पे अब बुनाई इसकी कंप्लीट होती है। अब इसकी बुनाई यहाँ कंप्लीट होती है तो हम फंदे बाइंड ऑफ करेंगे। दो फंदों का एक फंदा करके हम इसकी बुनाई पूरी करेंगे। हमने फंदे भी बाइंड ऑफ कर लिए हैं। अब इसी के साथ स्कर्ट के फ्रंट साइड की बुनाई कंप्लीट होती है। अब हमें इसी तरह से स्कर्ट के बैक पार्ट की भी बुनाई करनी है, फिर बाद में दोनों पार्ट्स को हम सिलेंगे। तो उसके लिए हमें जितनी यार्न चाहिए उतना हम कट करके इसे सिक्योर कर लेंगे। फिर ऐसे ही हमें बैक पार्ट की सेम बुनाई करनी है। मैंने फ्रंट पार्ट की तरह ही बैक पार्ट की भी बुनाई कंप्लीट कर ली है। अब दोनों पार्ट्स की तो बुनाई हमने कंप्लीट कर ली है। अब साइड से हमें दोनों पार्ट्स को सिलना है। अब हमें दोनों पार्ट्स को मिलाना है तो इनको उल्टा करेंगे और रॉन्ग साइड से ही इनकी सिलाई करेंगे। हमने दोनों पार्ट्स को सिलने के लिए पहले से ही यार्न कट कर लिया था। अब उसे हम निडल में इंसर्ट करेंगे, फिर दोनों पार्ट्स को मिलाकर हम इसको सिलते जाएंगे। दोनों साइड से एक एक फंदा उठाकर हमें इसको सिलते जाना है।
एक साइड की तो सिलाई हमने कंप्लीट कर ली है, अब इसी तरह से हमने दूसरी साइड की भी सिलाई करनी है। मैंने दोनों साइड की सिलाई कंप्लीट कर ली है और इसी के साथ इस स्कर्ट की बुनाई कंप्लीट होती है। क्योंकि इसकी फोल्ड वाली बुनाई हुई है तो ये काफ़ी फैला हुआ है और पहनने में भी काफ़ी कंफर्टेबल है। और मैंने इसके कमर में इलास्टिक भी इंसर्ट की है। क्योंकि मैंने इसको डबल बॉर्डर वाली बनाई है तो मैंने साइड से इसके इलास्टिक इंसर्ट किया। आप चाहे तो इसमें डोरी भी लगा सकते हैं। स्कर्ट की बुनाई तो कंप्लीट हो गई है। अब इसका मैं मेजरमेंट आपको बताती हूँ। अब इसकी जो टोटल लेंथ है उसको मैंने लगभग साढ़े बारह इंच लंबा इसको बुना है। आप ऐसे देखें तो ये साढ़े बारह इंच के लगभग है। आप अपने बेबी के हाइट के अकॉर्डिंग इसको कम या ज़्यादा भी बुन सकती हैं। अब ऐसे इसके कमर की नाप ले तो लगभग यहाँ पे आगे से ये नौ इंच दिखाई दे रहा है, तो टोटल ये अट्ठारह इंच के लगभग है। और ऐसे हमें खींच के इसे देखें तो ये काफ़ी चौड़ा है और पहनने में भी कंफर्टेबल है। फ्रेंड्स, मैंने स्कर्ट दो से तीन साल तक के बच्चों के नाप की बनाई है, लेकिन बेबी टू बेबी मेजरमेंट थोड़ा बहुत डिफरेंट हो सकता है। तो आप अपने बेबी के हिसाब से चार से छः फंदे बढ़ाकर या चार से छः फंदे घटाकर इसके वेस्ट की बुनाई कर सकती हैं और इसकी लेंथ भी आप अपने हिसाब से बुन सकती हैं, कम या ज़्यादा। स्कर्ट की मेजरमेंट भी कंप्लीट हो गई है। आई होप आपको ये डिज़ाइन बहुत पसंद आया होगा। आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि औरों के लिए भी ये वीडियो हेल्पफुल रहे। और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब बटन पर प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस ज़रूर करिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे बहुत जल्दी एक और नई वीडियो के साथ। आप सभी हमेशा हैप्पी और हेल्दी रहें और आप सभी का प्यार मुझे ऐसे ही मिलता रहे। इसी विश के साथ आज की वीडियो अब मैं यहीं पर एंड करूंगी। फ्रेंड्स, आज का वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।